इस वीडियो में हम बनाएंगे बेंगॉल और उरिसे का फेमिस गाचा इसे बनाने के लिए हमने एक कटोरी मैदा लिया है इसमें हम थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालेंगे और मोयम के लिए घी इसके दिए आप रुफाइन डॉयल का भी यूज़ कर सकते हैं अब इसे यह अच्छी से बनाने लगा है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक टाइट सा डू डगा देंगे यह दो बन कर तैयार है इसे हम ढख कर पांच मिनिट के लिए रेस्ट के लिए रगतेंगे तब तक हम चाश्री बना के तैयार कर देंगे जिसके हम कडाई में एक कटोड़ी चीनी डालेंगे और उसी कटोड़ी से आधा कटोड़ी पानी और इसे मेल्ट कर लेंगे देखे चीनी जो मेल्ट हो चुका है इसे हम थोड़े दर पकाएंगे और गाड़ा कर लेंगे यह अच्छे से पक चुका है और गाड़ा हो गया है अब पांच मिनिट के रहस के बाद हम डूक को एक बर फिट से मसल के स्मूध कर लेंगे अब मैसे बेलेंगे अब मैसे बेलेंगे अब मैसे बेल लेंगे इसे हम थोड़ा मोटा ही रखेंगे हमने इसे बेल लिया है अब हम पहले चारो तरफ से इसके साइट्स को कट करके निकाल लेंगे उसके बाद हम इसे मीडियूम साइज के पीचिस में कट करेंगे इस तरीके से हमने इसे इस तरीके से कट कर लिया है अब हम इसे फ्राइ करेंगे इसे हम पहले लोग फ्रेम पे फ्राइ करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे पीसे से बहुत फूल गया है और उपर आ गया है अब हम फ्लेम को मीडियूम कर देंगे और दोनों साइट से गुल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राइ करेंगे दोनों साइट से फ्राइ हो चुका है इसे हम निकाल लेंगे इससे हमने निकाल लिया इसी तरह की से बागे बचे वे पीचे स्कूल भी हम फ्राइ कर लेंगे और निकाले वे पीचे इसको हम चाशने में डाल देंगे मिक्स करेंगे और इसे बीस मिनट के लिए चाशने में छोड़ देंगे अब ये बागे बचे वे पीचे स्कूल भी हम फ्राइ हो चुके हैं इसे हम निकालेंगे और इसे भी हम चाशने में डाल देंगे अच्छे से मेक्स करेंगे और इसे भी पंदर से बीस मिनट के लिए चाशने में रहने देंगे हम 20 मिनट बाद हमारा गाचा बनकर बिलकुल तैयार है ये उडि सभ और बेंगॉल का फीमज काचा की रेसीपी को और पर बनाकर जरू ट्राइग करें ये बहुत ही टेस्टी और खसता होते हैं इस मीठे की रेसिपिका आप एक बर बना कर जरूर ट्राइक करें और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें चानल पना है तो सब्सक्राइब करें और बेल अकन जरूर तबाएं थैंक यू